हेलो साथियों, आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। यह नववर्ष आप सभी के लिए मंगलमय हो और आप सभी को सफलता प्रदान करे। इसी शुभकामना के साथ आज मैं ये जीएस की सीरीज़ लेकर के आया हूँ। मैंने बताया था कि 1 जनवरी 2022 से मैं जीएस की सीरीज़ शुरू करने जा रहा हूँ। ये पांच महत्वपूर्ण प्रश्नों की पहली सीरीज़ है। आशा करता हूँ यह आपके लिए बहुत ही उपयोगी सीरीज़ होगी। तो आइए आज की सीरीज़ शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन किस प्रदेश के विभाजन से संपन्न हुआ? ये पहला प्रश्न है। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन किस प्रदेश के विभाजन से संपन्न हुआ? तो मित्रों, सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सन 2000 एक ऐसा वर्ष था जब भारत में तीन नए नए राज्यों का गठन हुआ और उस वर्ष नवंबर माह में ही तीनों राज्यों का गठन हुआ था। तो आइए देखते हैं। देखो, सबसे पहले 1 नवंबर सन 2000 को, 1 नवंबर सन 2000 को मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का विभाजन हुआ और इसके फलस्वरूप छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ। इससे पहले भारत में 25 राज्य थे और जब छत्तीसगढ़ राज्य का गठन हुआ तो यह भारत का 26वां राज्य बना, भारत का 26वां राज्य बना और ये मध्य प्रदेश का विभाजन करके बना था। अब देखिए, इसी नवंबर माह में 9 नवंबर, 9 नवंबर सन 2000 को उत्तर प्रदेश का विभाजन हुआ और इसके फलस्वरूप उत्तराखंड, उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ और ये भारत का 27वां राज्य बना। कौन सा? 27वां राज्य बना। और इसी नवंबर माह में 15 नवंबर सन 2000 को बिहार राज्य का विभाजन हुआ और इसके फलस्वरूप झारखंड, झारखंड राज्य बना और ये भारत का 28वां राज्य बना, भारत का 28वां राज्य बना। तो अब इस प्रश्न से इतने प्रश्न बने, इतने फैक्ट बने।
फिर से देख लीजिए, एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश का विभाजन हुआ, छत्तीसगढ़ राज्य बना, ये भारत का छब्बीसवां राज्य बना। 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश का गठन हुआ, उत्तर प्रदेश का विभाजन हुआ, उसके फलस्वरूप उत्तराखंड का गठन हुआ, सत्ताईसवां राज्य बना। फिर 15 नवंबर सन 2000 को बिहार का विभाजन हुआ और इसके फलस्वरूप झारखंड राज्य बना, जो भारत का अट्ठाईसवां राज्य बना। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मध्य प्रदेश। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन मध्य प्रदेश के विभाजन से संपन्न हुआ। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न ये है हमारा, भारत के संविधान में किस किस संस्तुति पर मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया? अब यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए मित्रों, ये जो मूल कर्तव्य है ये हमारे मूल संविधान में नहीं थी। सन 1976 को हमारे संविधान में एक संशोधन हुआ और ये जो संशोधन हुआ था ये बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। और इस संशोधन के तहत हमारे संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। और जब मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया तो इनको स्थान कहाँ दिया गया? ये स्थान दिया गया भाग चार, भाग चार का का बनाया गया और अनुच्छेद इसमें इक्यावन का पार्ट कर दिया गया, उसको इक्यावन का बनाया गया। इसमें मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। अब पूछ ये रहा है किस किस संस्तुति पर, तो उस समय जो एक कमेटी बनी थी स्वर्ण सिंह समिति, स्वर्ण सिंह समिति, इसके आधार पर मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। ये जो स्वर्ण सिंह समिति बनी थी इसका नेतृत्व सरदार स्वर्ण सिंह कर रहे थे। तो ये मूल कर्तव्य जोड़े गए। उस समय जो मूल कर्तव्य जोड़े गए थे तो उस समय केवल दस मूल कर्तव्य जोड़े गए थे। कितने जोड़े गए थे? दस। लेकिन सन 2002 में, सन 2002 में एक और संविधान संशोधन हुआ और ये जो संशोधन था ये छियासवां संविधान संशोधन था। कौन सा? छियासवां। इसमें मूल कर्तव्यों में एक मूल कर्तव्य और जोड़ दिया गया, मतलब इसके फलस्वरूप जो मूल कर्तव्य हुए थे वो हो गए ग्यारह। ये इम्पोर्टेंट है कि जो ग्यारहवां मूल कर्तव्य था ये कौन सा था, तो ये सुनिए, ये था कि आठ वर्ष से, सॉरी, ये जो संविधान संशोधन था इसमें MOOL KARTAVYA जोड़ा गया कि छः वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चों की शिक्षा के अवसर प्रदान किए जाए, ये सभी माता-पिता की जिम्मेदारी होगी। मतलब सभी माता-पिता की ये जिम्मेदारी होगी कि वो अपने छः से चौदह वर्ष के बच्चों को समुचित शिक्षा के अवसर प्रदान करें, ये चाहे उनके स्वयं के बच्चे हों या उन पर आश्रित बच्चे हों। तो ये संविधान संशोधन हुआ। अब इसमें ये देखते हैं, एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बनता है कि ये जो MOOL KARTAVYA हमारे संविधान में जोड़े गए हैं ये किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये रूस के संविधान से लिए गए, MOOL KARTAVYA रूस के संविधान से लिए गए। तो ये फैक्ट क्लियर हो रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा होगा डी, स्वर्ण सिंह समिति। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न ये है कि MATA TILA BANDH किस राज्य में स्थित है? MATA TILA BANDH किस राज्य में स्थित है? तो देखिए ये जो MATA TILA BANDH है ये उत्तर प्रदेश राज्य में है, झांसी जिले में, उत्तर प्रदेश राज्य के झांसी जिले में। और जो इससे एक महत्वपूर्ण फैक्ट ये बनता है कि किस नदी पर है, तो ये बेतवा नदी पर है। किस नदी पर है? बेतवा नदी पर। उत्तर प्रदेश के झांसी राज्य में बेतवा नदी पर ये बना हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अक्सर कंपटीशंस में ये आंदोलन और इनका वर्ष पूछ लिया जाता है और अक्सर विद्यार्थी इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। और इसमें दिया है खिलाफत आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, और सामने उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बीस और उन्नीस सौ इक्कीस दिया हुआ है। तो हम कैसे पता करेंगे कि कौन सा इसमें गलत है? तो इसके लिए एक ट्रिक बनाई है, ट्रिक ध्यान दें, ट्रिक ध्यान दें। देखिए उन्नीस ने खिलाफत की, बीस ने असहयोग किया, उन्नीस ने खिलाफत की, बीस ने असहयोग किया, तीस ने विनय की, बयालीस ने भारत छोड़ा। ये ट्रिक है, ध्यान रखेंगे। उन्नीस ने खिलाफत की, बीस ने असहयोग किया, इक्कीस ने, सॉरी फिर से देखिए, उन्नीस ने खिलाफत की, बीस ने सहयोग किया, तीस ने विनय की, बयालीस ने भारत छोड़ा। तो ये इसकी ट्रिक बन जा रही है। तो अब मिला सकते हैं कि उन्नीस ने खिलाफत की, यानी कि जो खिलाफत आंदोलन हुआ था ये सन उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, सही। फिर है बीस ने असहयोग किया, क्या किया? बीस ने असहयोग किया, यानी कि जो असहयोग आंदोलन चला था वो 1920 में चला था, ये भी सही है। फिर है तीस ने विनय की, तीस ने विनय की, तो विनय की मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन चला था ये 1930 में चला था, यहाँ पर दिया है 1921, तो ये यहाँ पर फैक्ट रॉन्ग है। और 42 ने भारत छोड़ा, तो भारत छोड़ो आंदोलन ये 1942 में। तो यहाँ पर जो सुमेलित नहीं है वो सविनय अवज्ञा आंदोलन ये सुमेलित नहीं है। ये कब चला था? ये 1930 में चला था। अगला प्रश्न है, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का निकटतम रेलवे स्टेशन कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ? तो ये उत्तराखंड राज्य में है। कहाँ है? उत्तराखंड राज्य में ये है। अब मित्रों इसके मैं फैक्ट बताता हूँ, बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। सबसे ये भारत का सबसे पुराना और सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है। इसकी स्थापना सन 1936 में की गई थी, 1936 में की गई थी। उस समय इसका नाम रखा गया था हैली राष्ट्रीय पार्क, हैली राष्ट्रीय पार्क। उस समय इसका नाम हैली राष्ट्रीय पार्क रखा गया था। फिर उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ चौवन में इसका फिर नाम बदल दिया गया। उन्नीस सौ चौवन में इसका नाम रखा गया राम गंगा राष्ट्रीय उद्यान। फिर उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम फिर बदला गया और इसका नाम रखा गया जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो इसके तीन नाम रखे गए थे, किसी भी नाम से पूछा जा सकता है। अगर पूछा जाए कि ये हैली राष्ट्रीय पार्क इसी का पुराना नाम है, रामगंगा राष्ट्रीय पार्क इसी का पुराना नाम है, और जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ये तीन इसके नाम हैं। और ये उत्तराखंड राज्य में है। अब इसकी स्थिति पर देखते हैं कहाँ है, इसका निकटतम रेलवे स्टेशन क्या है। तो ये उत्तराखंड राज्य में नैनीताल ज़िले में, कहाँ है? नैनीताल, नैनीताल एक ज़िला है, वहाँ पर है। और नैनीताल ज़िले में ये रामनगर से 12 किलोमीटर की दूरी पर है। तो इसका जो सबसे निकटतम रेलवे स्टेशन है वो क्या है? रामनगर। रामनगर से ये 12 किलोमीटर की दूरी पर है। तो ये आज के पांच प्रश्न मैंने कंप्लीट किए हैं। ये सिर्फ नाम के पांच प्रश्न हैं, इनसे लगभग 20-25 प्रश्न तैयार हो गए हैं। मित्रों, आशा करता हूँ कि प्रश्न आपके लिए बहुत ही उपयोगी होंगे। आप सभी लोग कमेंट में इसका सुझाव दें, कैसे लगे ये प्रश्न। और ठीक है, ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक सीरीज लेकर के अगले वीडियो में मिलते हैं।